नमस्कार, GTPL गुजराद नियूज नी एक नवी शरुआत सकसे स्टोरी मां हूँशी तलपटेल आपनों स्वागत करूशू कहवाई शेन, दलेडर ओफ सकसेस नेवर क्रावडेड एड़ तर तो, सफड़तानी सीडी ना उच्छे स्थान पर गसारो होतो नथी, परन्तु त्या सुधी पहुशू दरीक माटे शहलो होतो नथी, गणा ये उच्छा एवा लोको होई शे, जी सफड़ताना सीखरो सर करता होई शे, सफड़तानी लक्ष सुधी पहुश्वा माटे गणा उतार चड़ाव आवता होई शे, परन्तु त्या सुधी पहुशू गणुज मुस्केल बरी होई शे, त्यारे आजे तमारी मुलाकात कराववी रही एवाज एक सदस्य साथे, जो शे सिम्नानी मोर्टर्स न नेटवर्ग ने, हार्दिक भाई ने, तमने सितल के, तमने मने फर्स एपिसोड मा इन्वाइट करवे ना माटे हूँ तमने तही दिल थी तमने थैंक्यू क्या होँशू, एंड परिवानी वाद छे, तो वाइक छे, बे बेबी छे, मम्मी, पपा, भाई छे, पाई मारे सा पोलेश, ड्रॉब करी थी छा गषिए ने बोटान परिव है करी तमने नौकरी साथे शारव वाद करी, तू आज तमने टमारा करियरे निर करिवités अनने क्या सबंने तुम साथे ? यह काफी लंबी स्टोरी है, बट मैं दसवी में फेल हो गया था, पापा का ट्रांसफर हो गया था, उस टाइम पे मासा बोलते है, जो खालू, मेरे उनकी खुद के स्टेडी की स्टेडी थी, तो उनको एक लड़का चीह था, कि वह स्टेडी देख सके, उसे समाल सके, बस वह कोईंट बोक्स वाला ताइम चलता था, कोईंट बोक्स जाके कॉल करना, तो वहां में जाता था, बैठता था, उसके कुछ दो जार रुपे के आसपा सेलेरी फिक्स की थी, तो वहां में 15-20 दिन गया, तो मैं मैं सिष्टर, मेरी इक सिष्टर है, उसका चूनियों का और का दिवा की सिष्टर चलती है, तो तुई एक महिना में मुझे हेल्प करें, को आजाएगा, तो मैं क्यों नहीं मैं आजाओंगा, तो वहां मैंने 15-20 दिन उनको हेल्प की, तो उन्होंने मुझे कुछ 300-400 रुपे मैं मैं फर्स्ट इंकम, मैंने वहां से चालू किया, और दसवी के एक्जाम दी, और उसमें भी फेल हो जाए, सेकंड टाइम में दसवी में, फिर से एक सब्जेक बाकी था में उसके एक्जाम दी, तो उसमें मैंने दसवी पास कर ली, फिर 11 वी और वी कंप्लेट की, बार वी भी पास की, एंड जॉब ढून रहा था, भाई मेरा स वी जेए, आपने नाम सुना होगा, हुआ मैं अंगे लेकर आजा, प्र में तो मैं तुली आ इंटर्वु ख़ोड़ा दिता हूं, तो मैं पूरा पॉर्फोलियो प्रवाटो पूरी फाइल लेकर आए, उस मैनेगे ने मुझे एक घंटे बिठाया, खाली ए बोलने के लिए कि एक कमनी में दो भाई जोब नहीं कर सकते हैं उतना बोले के लिए मुझे एक घंटे तक वेट कर वाया फिर मैं तो वटफोली लेके निकल गया उस टाइम पर पापा ने अपनी टूविलर बेज़ दी थी इस प्लेंडर तो उनको नहीं गाड़ी ले नी तो कटारे होंडा कर लेता है तो मैंने बूला आया हूं यहां तक आया हूं तो इंक्वाइरी कर लेता हूं गारी की आया हूं तो वहां मेरा क्लासमेड मिल गया मुझे तो उसने बूला क्या कर रहा है अच करेगा जोब में क्या हां करूंगा क्यों नहीं करूंगा तो उसने मेरा इंटर्यू कुछ गूर्ट मोबायल में इस तरह से मेरी आटो मोबायल में एंटरी हू़ी तैन मुझे पता नहीं था कि इस प्लेंडर कॉन से कमने के गाड़ी है न कोई ऑर्ट मोबायल के बारे में इससे पहले में कुछ नहीं जानता था तो शिखा एक या देड़ साल में और काफी गाड़ी बेची अच्छा काम किया पाँजार पानसों के आसपास की ती कुछ से आसपास उसके बाद नाना ऋटी हुंडाई में मैंने का चलो ग्रोथ करते हूं ओफ फूर वीलर में वहां भी मैंने में एक दो साल काम किया उसके बाद सिलीकॉन हुंडाइ किंग फॉर्ट कॉमेंट मोटर्स तीन चार साल में काम किया इतना काम कर रहे इतनी गाड़ी बेज रहे ना इंसेंटिव बीस पचीजा से जादा कमा नी रहे चल क्या रहा है लाइफ के साथ कुछ करना चीए मतलब हो क इतले में बड़े सोरूम है यह है मैं करते तो है मैं चलो करते नाम क्या रहेगे तो पुछ स्पीट मोटर्स पी एम मोटर्स यह नाम तो उन्होंने बोला सिम्ना नी नाव रखते यह आप जो बोल रहे हो कि आपने ओटो मोबाईल सेक्टर से अपने करीर की सरूफ रहे इस तो आपने जो भी मीका आईडिया आपको आया, तो वह कैसे हाया और कहा से आया? वह इसित्छा रहा है कि उन्हों ने बोलाए क थी क्राइप गणाइब ? अब्दूल भाई को पता था, तो उन्हों ने बोलाए के थेयर ? मुझह से प्रॉपर बोला भी नहीं जाता है, जैसे आप से नहीं बोला जा रहा है, मुझे भी to Simnani से भी नहीं बोला जाता था, जब फर्स्ट टाइम मैंने सुना था, तो मुझे तो बस करना था, तो नाम से मुझे कोई था नहीं बोला, तो वेस्ट फिल गोड़ोर पर हमने फर्स्ट दोजार चौदा में दस पाइट दस की कैबिन से सिम्दानी मोटर्स हमने चालू किया मैं और अब्दुल भाई निलके काफी मिनत की सूबर टू विलर बाइक पे दोनों निकल जाते थे गल्ती से किसे ने इंक्वारी कर लिए तो समधलों मर गया उसके घर तक पोच जाते के गाड़ी क्यों नहीं तुने मतलब इतना उसके पीछे पढ़ जाना मतलब इतनी उसको गाड़ी बेचने कि हमारे पास उसके पास कोई अपसन निया गाड़ी हमारे पास लेनी पड़ी कि तो इस तरह से नाम सिम्नानी मोटर्स की जब शरुवाद की कोई भी सेक्टर में हम बिजनेस स्टाट करते हैं तो बहुत उतार चड़ाव आते हैं बहुत मुस्के लिए आती है तो आप जब यह बिजनेस स्टाट किया तो उसको सेट होने तक कितना समय लगा और किन-किन तरह कि मुस्के लिए आपके सामने थी जब मैंने चालों किया ना सिम्नानी मोटर्स तो मैं पहले बताना भूल गया इंसेंटिव के जो अमाउंट होता है न सेलरी का उससे मेरा बीस या पच्छी रुपे इंसेंटिव अमाउंट था और उनका भी दुनों मिला के पचास जार के आज साथ में हमको पूरा सेट अप करना था तो पचास जार में यार ओफिस को कलरवाए टेबल ले खुरसी ले करें क्या इतने पैसों में होगा क्या तो एक अच्छी दुकान मिल गई तीन अजर किराई की तो अच्छा काम हो गया उसका डिपोचिट भी हो गया और टेबल खुरसी का क्या करें तो सेकंड में जो हम बिलती है वहां गली कुछी में वहां से हमने एक टेबल और चालू कर गुचा लिए तो तो टर्गल टोड्रें से यह लाई वह वहल मंडब लगाके डेमो करते से तरिम परचंट करें और ट्रात मेरे पापा पास्याय करता हूं मैं पापा चाहिएद कर चाहिएज करता हूं बड़ा टाइ庫 का कुछ करते हैं तो मैंने तो दिनाए कर दिया अब भी मैं रेडी नूश के लिए और उनने करते हैं चलना कुछ तो करते हैं तो फिर उन्होंने उनके पार्टनाजीड हुए फिर जाके मुरा भागल जो प्रांच से अभी पिछले साल से सिंदानी मोटर्स फिर वहां मुरा भागल चाल हुआ जी आपने मुरा भागड एरिया में अपना सिम्नानी मोटर स्टार्ट किया तो उसकी खासियत क्या है शोरूम की उसके बार में कुछ जन्लाइब एक हमारा ऐसा सेटप है ना वहां आप गाड़ी लेना आओगे न तो आपको सभी गाड़ी मिलेगी पहले हिरो से लेके होंडा बना देते हैं पान काहण यह तो भी हम कर देते मतलब एक जगा पर सारे काम आपके हो जाएगे सबसे बड़ा प्लस पोइंट शिम्नानी लेके जाओगे मतलब सब स्वालिसन भाई मिल जाए कि आपके जो शिम्नानी मोटर्स के आप भी बात करें हम लोग तो शिम्नानी एक ब्रांच यहां है मुरा पगल एक ब्रांच होल पाड़ है देन अभी हम रियल एस्टेट में हमने एंट्री किया है सिम्नानी आइकोन करके ओलपाड के दो या तीन किलो मेंडर के पास एक गाउं है अटोद्रा करके सिप तेरा बंगले बना रहे हैं ग्राउंड प्लस वन तीन बैटरूम हाल किचण और काफी अच्छी जगा है एक बजट प्राइस में है अच्छी सुवीदा है बच्चों गाउं के लिए नहीं है घाउं के लिए पूरी चीज नहीं है कि आम आपको चिल्डन पे या कोई देगा नी हम दे रहें हो दन पैबली प्रोजेय्ट है वो भी हो जाएगे आपने मॉटर्स की ए फिर एल एस्टेट में आपाए कैसे मतलब कैसे सोच आपने कि अब रियल एस्टेट में भी करना चाहिए यह विचार कहा से आप कि मेरा तो ऐसा है ना कि कोई भी लाइन भाखी नहीं रखना सिम्दानी केश में काहीं भी देखो तूसन क्लासिस का भी प्लान कर रहे हैं अब सब चीज में आप ट्राइ कर रहे हो तू सब जगा पे आपने एक नाम दिया है शिम्दानी इसका नाम रखने का पाच फित पीछ का कारण क्या है और सिम्दानी क्यों मैंने आपको आगे बोला ना कि यह नाम की एमियत मुझे पहले पता नहीं थी कि बड़े पीर का नाम है इसकी अलग बरकत है इसकी नाम का कुछ अलग बेनिफिट एक्ट्रा बेनिफिट है ऐसे ओ टाइम पर रख लिया तो और अब एक अलग ऐसानो करण से एक ब्रांड बन गई है सिम्दानी तो है इस सफवर बिजनेश में वात बात करे रहा है तो आप आपका जो आपको श्टड़ी करिया रहा, आपने जब श्टड़ी स्टार्ट की और आपकी बचपन की ऐसी कुछ यादे, जिसमें से आपको बिजनेसमेन बनने की प्रेणा मिली हूँ, बचपन या मतलब आपकी श्टड़ी, कहां से आपको लगा कि आपको नोकरी नहीं करने हैं, आपक किसी का भी हो, उसकी यादे, वह मेरी हम भूल नहीं पाते हो, दिमाग में कईने कई फीट रहती है, वह जाती नहीं है, और बच्पन हमें दो चीजे बहुत मस सिखाता है, एक इग्नोर करना, बच्चे में ना इगो होगा, ना वह रूठेगा, वह मान भी जाएगा, तो हम में अभी भी बच्चा ही रहना है, मुझे तो अभी भी बच्चा ही रहना है, ना रूठना है, ना इगो विगो, कि I am Akrab Mirja, यार मैं कुछ हूँ, ऐसा अभी भी मुझे बच्चा ही रहना है, और दूसरा, जीत, हर एक चीज पाने की चीज, बच्चा चार गंटे तक रोए मिली थी, कि आपको बिजनेस में बनना है, आपने वाद करिया आगड कि ज्यारे व्यक्ति जीवन मां सफर्थावा मांगता होई शे, त्यारे गणा उतार चड़ाव आउता होई शे, गणी वखत सफर्थावाने लाई मां मान स्चॉटकर्ट अपनावतो होई शे, अनि ते चैकने कैंँ कै LEWER मांट जफ़र्थाना दर्वाजा खुली जाता होई शे, आपने वी बिजनस की शरुवात की, म voyage पन जब आपने सोषा कि आपको बिजनस में नहीं बनना है, जब आपने बिजनस श्टाट की, तो आपको भी बिजनस में कई ऐसी दिक्ते आई होगी, कही यहां से मुझे स्टॉप कर देना है आगे नहीं बढ़ना है लेकिन फिर भी ऐसा कुछ है कि आपने आगे बढ़ने की ठानी और आज एक आप सफल बिजनेस्मेन हो क्या बोल क्या कहना है आपको इसमें क्या होता है अभी जिस जगह पे मैं हूँ ना हर रोज सुबह 4 लोग बहुत अच्छा गाम करा इतनी उमर में इतना सब कर लिया तो पहले मुझे फरक पड़ता था चीजों से हमें खूस हो जाता था यार मेरी तारीप कर ली और सामने चाल लोग बोलते है कि क्या सक्सेश मतलब है अभी तो जिन्दे की सुरू हुई है 31 साल में इंसान का सक्से बस जहां तक मैं अच्छा हों वहां तक मैं अच्छा करीं पाऊंगा वो सब को होता है मैं आपको भी ये मेरा सबसे ब्राइश होना चींग जो ब्लmy में आप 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 यहां इसे को बना प्रदğ Mैंडन हूं इतना story मैंने यूंज कि उसक्या यह किन इतना है जो कॉमन घर बनाता है ने सिंगल अपना उससे अच्छा मैंने यूज़ किया है क्योंकि मुझे बेस्ट देना है तो जो भी करो बेस्ट करो तो सक्सेस मिला ही है और जब आप आगे बढ़ते हो ना तो नेगेटिविटी आपके पास आनी है और जितना बने उतने ने जो नेगेटिव लोगों से दूर रहो जो नेगेटिव बात करता है उसको मैं डिलीट कर दिता हूं मनी लिस से एक किस्ता में आप से सहर करना चाहूंगा एक स्टोरी है मैंने कई पढ़ा है दो बच्चे होते हैं एक हैल्दी मोटा सा और एक पतला सा बच्चा होता है तो खेलते गाउं से कहीं जंगल में दूर चले जाते हैं तो बच्चा है ना जाड़े वाला बच्चा कुए में कहीं गिर जाता है और बचाओ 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 तो छोटे वाला बोले मैं मैं इसको कैसे खीच सकता हूं तो बहुत मोटा है मैं इसको कैसे बार कैसे ला सकता हू को तो भी डूरी डालता है औरीच ले लेता है और फिर दोनों मेगाने गाउंप rayon जाते इस तरह का कुछ चीन होई हमारे पिर गेर गया मैंने को लिए कि सकता है तु इतना पतला और घ्यातना बेकषन big सकता है क्या है विर्द पतले वाला कोई नहीं ने कर सकता तबहीं किया जो आपको बोलते हैं नहीं होगा हुआ आपके बन्मन साही से नहीं बोल रहे है आगे बात करें तो हर चीज में ऐसे बोला जाता है कि जब आदमी सक्सेस होता है तो उसके पीछे किसी ना किसी का हाथ जरूर होता है आपके सक्सेस के पीछे का रहा है और आपक तो हुखा है किसी सबसे पहले तो ठैंक माडीर अल्ला क्यों, उपर वाले क्रेटर भवान अल्लाय उनकी मर्जीय से भिना तो कुछ होता ही निहीं है उन्होंने कुछ देखा होगा इन्सार थे में यंदं करते लाखो लोग काम करते हैं लाखो लोग अपने अफ़र लगाते हैं पर कोई गीने चुने लोगी सक्सेज होते हैं तो 70% लग होता है मुझे जहां तक मेरा एस्पिरेंस बोल रहा है कि 70% लग का खेले थर्टी परसें और यह लग किस्मत है नियत पर डिपेंड करती है हर किसी क किसमत सही नहीं होती है नियत आपकी अच्छी होगी ना तो किसमत खराब होगी तो भी अच्छी हो जाएगी के देखो मैं यहां अच्छी बाते कर ऊपर मेरे मन में मन में क्या हो तो उपर वाला जानता है न तो नियत जितनी साफ रखोगे एंड अच्छ उपर वाले पर भरो जे मानस ने शफड करवा माटे काम करतो होईशियोज्ट अने तेने आगल वद मदारत होईशिय० परतु और तो आवदे ठते हैं परने उरे शाहिं करमा कर दो मेरा हैया तो किला फंस नाखिन आगल वद कि अपने अपने सेलसमेंसे अपने करियर के शर्वाद की तो इतने समय तक आपने आपने सेलसमेन जाप की एर कैसा अनुपह हु रहा आपके सेलसमेन के करियर है हम मैं बात करूंगा ना जबना कमे आपको बोला मैं मुझे ऑट contractor hi honda का कोई new i तो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है जिसके मैं बात करने जा रहा हूं हमन करके सिनियर सेल्स परसंट तो मैं उसके आगे पीछे यार तुम मुझे सिखा ना क्या है क्यों बता ना जो आप आइस पर नहीं है तो हाभी टाइम नहीं है बात में बता हूंगा अभी अच्छी दोस जो हाइस गाड़ी बेचता था उसका तो हैमन का ही लगता था हो स्टार आप दी मन मैंने जोइंट किया जैसे आपको बोला दो जार बारा की बात करहा हूं तो उसके आगे पिछे मैं कुमता था कि बुझ मुझे सिखा सिखा तो फैब में चौदा दिन में तो मैंने यह क्य जैसे आपने सेल्समें के साथ सेल्समें अपने करियर की सरुवात की उसके बाद बीजनेस्में बने अभी आपके जो अपकमिंग प्रोजक्ट है आप उसके बार में कुछ बताना चाहेंगे अभी एक दो लेंड की बात चल रही है इंसाला भी हो जाएगा तो हमारे आपके अपके आप जीस भी उसमें आप आगे बड़े वहां पे आपको सफलता प्राफ्त हो जैसे कि अभी तक आप कर रहे हो और अभी की जो युवा पेडिये उसके लिए आप क्या संदिश साथ देना चाहेंगे कि मतलब कहीं बार क्या होता है ने कि लोग हार मान लेते कभी कभी हार मान लेते तो आपके आपकी लाइफ में भी बहुत उतार चड़ाव आए ही होंगे तो आप आज की युवा पेड़ी को क्या कहना चाहेंगे कि कहां पे हार न मान के आगे बड़े जैसे कि जैसे आप अभी सफल और पहुल दिए और भए किया सिट आयडख सकता है। ओर सुब अपने आपको कहोगे नेयर मैं हार मानने वाला नियों हो जाएगा मैं कर लूँगा जैसे मैं आगे बोल चुका ना खुद को बार बर बोलते हैं आइम दो बेश्ट हूँ बस वह बार बर एक मेरा एक सकसेज मेरा प्रसनली बोलून मैं बेश्ट हूं कोई मेरे क्या सोझ रहा है बा절 बोलud hymdy मैं ऑलव जादा बोलता है sob करता है दिखाता निदे परग ने पड़ना चीँ है कोई क्या पोड़ रहा है मुझा पता है आप हमारे साथ जूड़े इसके लिए आपका धन्य व्याद करते हैं त्यार्या कार्यक्रमा बस आठ लूज रजाप शुक नमस्कार